Hey guys, welcome back to my channel on Amrit creativity. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत मस्त होंगे। तो जैसा कि मैंने आपको अपनी एक शॉर्ट वीडियो में बताया था, मैं आपके साथ शेयर करूँगी FROCK SUIT की कटिंग कैसे करते हैं आप प्रॉपर वे में। तो चलिए, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करूँगी आपका, जल्दी से शुरू करते हैं। इसके लिए मेरे पास ये 2 पीसेस हैं, एक ये और ये। इसका मैं बनाने वाली हूँ ऊपर ब्लाउज़ और इसका मैं बनाने वाली हूँ फ्रॉक। सबसे पहले हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। ब्लाउज़ की कटिंग करने के लिए मैंने कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके कर लिया है। अब हमें लेनी है ब्लाउज़ की लेंथ। ब्लाउज़ की लेंथ हमारी है जो रेडी है वो है 15 इंच। 15 में मैं 1.5 एक्स्ट्रा लेके ऐसे लगा दूंगी मार्क। उसके बाद मुझे लेनी है ये वाली। यहाँ पे हम लेंगे शोल्डर्स। शोल्डर्स मुझे लेना है 7 इंच। उसके बाद मैं लूँगी आर्म होल। आर्म होल मैं लूँगी 7 इंच। उसके बाद मुझे चाहिए फिटिंग। फिटिंग यहाँ से बनती है 11 और यहाँ से जितनी हमने ये टोटल लेंथ ली थी ना, वहाँ से हमें लेनी है वेस्ट। वेस्ट हमारी है 9। इस वाले मार्क को और इस वाले मार्क से ऐसे कर देंगे। इसके बाद हम लेंगे 1.5 इंच का मार्जिन के लिए ऐसे। आर्म होल की गोलाई करने के लिए हमें लेना है ऐसे ऐसे 1.5 इंच का यहाँ पे निशान लगा के ऐसे, और इसको ऐसे हल्का सा कर्व शेप में देते हुए ऐसे कट कर लेंगे। यहाँ से भी हमें लेना है ½ इंच और ऐसे ये हमारी प्रॉपर ब्लाउज़ की कटिंग की मार्किंग हो चुकी है। अब हम करेंगे इसकी कटिंग। कटिंग करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये जो मार्किंग है ये हमारी बैक वाले पार्ट की है। नेक जो अपर वाला पार्ट होता है उसकी कटिंग थोड़ा सा अलग होती है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। पहले मैं इसको कर देती हूँ कट। ये देखिए, ये मैंने कर लिया है कट। अब इसको हम अलग कर देंगे।
2, 2,
ये हमारा है बैक वाला पोर्शन, ये हमारा है फ्रंट वाला पोर्शन। तो फ्रंट वाले पोर्शन की दिखाती हूँ मैं आपको कैसे करते हैं कटिंग। इसके आर्म होल पे हम यहाँ पे लेंगे 5.5 इंच पे ऐसे मार्क करके यहाँ पे हमें लेना है 1/4 इंच, ऐसे यहाँ पे मार्क करके और इसके ऊपर से ऐसे राउंड शेप देते हुए ये वाली कटिंग हमें करनी है। अब इसके ऊपर के ब्लाउज की कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। हम अब नीचे वाला पोर्शन को इसको कट करेंगे, मतलब हम फ्रॉक की कटिंग अब करने जा रहे हैं। तो हमें यहाँ से वेस्ट जितना ब्लाउज का लिया था उतना ही हमें यहाँ पे लेना है। 10.5 इंच का यहाँ पे हम ऐसे मार्क करके यहाँ से देखते हैं हमारा 13 और यहाँ से भी ऐसे हमारा 13,
8, 2, 3, 4,
हल्का सा कर्व शेप में देते हुए ये वाली कटिंग हमें करनी है। नेक्स्ट के लिए हमारा बनता है, ये देखिए, अगर हम इसको यहाँ से एज it is ले लेते हैं तो हमें जितनी लेंथ फ्रॉक की टोटल चाहिए वो हमारी कंप्लीट नहीं होती है। तो अपनी लेंथ को कंप्लीट करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ से हमें लेना है 28, ऐसे 28 यहाँ पे एंड 28 इन this areas. इन सब मार्क्स को हम ऐसे जॉइंट कर देंगे।
ये देखिए, that's it, इतनी ही हमारी मार्किंग होती है फ्रॉक की। एक बार और मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। यहाँ से हमें लेनी है वेस्ट, जितनी हमने हमारी यहाँ से कंप्लीट अगर नहीं हो रही है तो हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से लेना, again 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 and then यहाँ से हम करेंगे। और यहाँ पे जो इतना हमारा बचता है यहाँ पे होएगा जॉइंट। तो चलिए मैं करके ये भी दिखाती हूँ आपको कैसे करते हैं। ये देखिए, ये मैंने कट कर लिया है। अब ये वाला जो इतना पार्ट हमारा बचता है इसमें हमें करना होगा जॉइंट एक्स्ट्रा कपड़े को। ये जो हमारा कटिंग करने के बाद ये बचा है इसी को हम यहाँ पे ऐसे करके ऐसे ये वाला पीस कट करने के बाद हम यहाँ से भी इसको अलग कर देंगे। फ्रॉक की कटिंग ऑलमोस्ट हमारी कंप्लीट हो चुकी है। जस्ट स्लीव्स हमें कट करनी रहती है, इसकी स्लीव्स हम कट कर लेंगे और इसकी स्टिचिंग मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि अगर इस वीडियो में आपके साथ स्टिचिंग शेयर करती हूँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि आपके साथ साथ आपके फ्रेंड्स भी ये वाला मेथड मेरा देख सके। इसकी स्टिचिंग का मेथड देखने के लिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching.